तो दोस्तों, आज हम आपके लिए लेकर आए हैं किसी भी स्त्री को अपने वश में करने का एक ऐसा तरीका जो कि हमारे गुरुजी बताएंगे। बहुत ही विद्वान हैं जिन्होंने बहुत सी समस्याओं का समाधान किया है। अगर आप किसी स्त्री को वश में करना चाहते हैं तो आप हमसे संपर्क कर सकते हैं। हम आपको प्रबल स्त्री वशीकरण विधि और प्रयोग बताएंगे जिससे आप किसी भी स्त्री को अपने काबू में कर पाएंगे। जी हाँ, जिसके द्वारा आप अपने मन पसंद की स्त्री का वशीकरण कर पाएंगे। और आपको बताएं कि हमारे गुरुजी हैं स्त्री वशीकरण, स्त्री वशीकरण totke, स्त्री vashikaran mantra और स्त्री vashikaran yantra और बहुत सारे उपायों के ज्ञाता। तो इसके द्वारा आपकी सभी तरह की मनोकामनाएं पूरी होंगी। स्त्री वशीकरण शाबर मंत्र या फिर स्त्री वशीकरण टोटका, स्त्री वशीकरण साधना या फिर स्त्री का वशीकरण करवाना चाहते हैं तो आपको ये मंत्र करना होगा। मंत्र है ओम ठह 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 अमुकम मैं वस्मा स्वाहा, ह्रीम क्लीम श्रीम श्रीम क्लीम स्वाहा। इसमें अमुकम की जगह पर आपको उस स्त्री का नाम बोलना है। इस मंत्र को ग्यारह हजार बार जाप करें और इतवार के दिन जाप करें। इसे सिद्ध कर लें और इसको आप प्रयोग करेंगे तो इसके लिए आपको चाहिए जौ का आटा लगभग एक सौ पच्चीस ग्राम। उसे पीस कर एक रोटी बना लें। अब धीरे आंच पर उसे सिकाई करें। एक तरफ कच्चा रहने दें और एक तरफ से अच्छे से सेक दें। जिस तरफ से सिकाई नहीं की है उस तरफ तर्जनी उंगली से सिंदूर से मंत्र लिखें। इसके बाद पूजा अर्चना के साथ मिठाई, दही, चीनी को उस रोटी के ऊपर इस तरह रखें कि रोटी पूरी तरह से ढक जाए। और इस तरह से जिस भी स्त्री को अपने वश में करना है उसका नाम लेकर इस मंत्र को एक सौ आठ बार पढ़कर उस रोटी के दो टुकड़े कर दें और एक टुकड़ा काले कुत्ते को खिलाएं। इस तरह से करने पर जिस भी स्त्री को वश में करना चाहते हैं वो आपके वश में हो जाएगी। इसके अलावा बहुत से totke और मंत्र हैं जिसके द्वारा आप किसी भी नारी को अपने वश में कर सकते हैं। वो स्त्री आपकी इच्छा के अनुसार ही कार्य करेगी। आपको और उपाय बताते हैं, देखते रहिए हमारे इस वीडियो को। अगर आप शुक्ल पक्ष के दिन में किसी भी इतवार के दिन शमशान की मिट्टी में अपना वीर्य और अपने ही हाथ पांव के नाखून की राख को मिला दें और किसी भी स्त्री को उसके खाने में थोड़ा सा मिलाकर दे दें तो आप देखेंगे कि जो आप चाहते हैं वो आपको मिलेगा। अमावस्या की काली रात को अपने वीर्य एक पेड़े में मिलाकर किसी कुम्हार के घर जाकर जहाँ पर मटका बनता है उस पर रख दें और उल्टे चक्र लगा दें जिस पर वो मटकी बनाता है। इसके बाद इसे किसी भी स्त्री को खिला दें, वो आपके वश में हो जाएगी। ये सबसे आसान तरीका है। और आपको बताते हैं एक और तरीका जिसके द्वारा आप किसी भी स्त्री को वश में कर सकते हैं, चाहे वो आपको पसंद करती हो या ना करती हो। स्त्री को वश में करने के लिए शक्तिशाली मंत्र है हमारे पास और स्त्री को वश में करने के लिए totke भी हैं। आप स्त्री के बालों का प्रयोग कर सकते हैं, कपड़ों का प्रयोग कर सकते हैं, पुरुष किसी भी स्त्री को अपने वश में कर सकते हैं। इसके लिए आपको स्त्री के नाखूनों का प्रयोग करना होगा। स्त्री की माहवारी रक्त से भी उसको वश में किया जा सकता है। और इसके अलावा स्त्री वशीकरण साधना के लिए आपको किसी भी पराई स्त्री या शादीशुदा स्त्री को भी आप वश में कर सकते हैं। इसके लिए आपको उसके कुछ पर्सनल चीजें अपने पास रखनी होंगी। उसकी पर्सनल चीजों में से किसी भी एक चीज से आप उसको वश में कर सकते हैं। अगर आप उसकी कोई फोटो रखते हैं तो इसके द्वारा भी हम आपको बता सकते हैं स्त्री को काबू में करने का तरीका। आपको एक तंत्र सिद्धि का इस्तेमाल करना होगा और स्त्री वशीकरण साधना का प्रयोग हर कोई आसानी से कर सकता है। किसी भी प्रकार की साधना का इस्तेमाल करने के लिए गुरुजी से सहायता लें और समाधान प्राप्त करें। दोस्तों, वशीकरण तिलक का प्रयोग करके भी किसी स्त्री को काबू में किया जा सकता है। वशीकरण काजल से भी स्त्री को वश में किया जा सकता है। साधारण काजल लेना होगा और बाद में विशेष दिन जिस स्त्री को आप अपनी तरफ आकर्षित करना चाहते हैं उसके नाम के द्वारा तांत्रिक साधना करनी होगी। जब चमत्कारी काजल बन जाए तो इसका उपयोग आप कर सकते हैं। तो हमारे नंबर्स पे कॉल कीजिए और गुरुजी से जानिए इसका उपाय।
तुरंत कॉल लगाएं पंडित योगीनाथ जी को। उनका नंबर है plus nine one nine eight seven double eight three six double zero two.